पीएड एंटरस टेस्ट गुनानकदीब युनिवस्टी अमरित सर जो question paper है उसकी answer की आई है आज आई है तो उसके teaching potential के जां किसी और area में objections हैं, controversy है तो उसको clear कुछ करना चाहते हैं यह पहले बता दूँ के कब तक यह करनी है last date for submission of objection for answer की through email only at pbbedadmissions2023 at gndu.ac.in through email आप यह objection कर सकते हो, second august तक है यह आज 31st है परसो तक है तो Wednesday तक दो बजे शाम तक तक तो अगर objection करना चाहते हैं एक और भी है आगे यह होगा रहा यह रहा एक page पर और लिखा है on 31st July 2023 by 5 PM answer की will be put on the website pupunjabbedadmissions.gndu.ac.in the candidates can file their objections regarding discrepancies and accuracy of the key by email same email address है latest by 2nd July 2023 by 2 PM same चीज है valid the valid concerns thus expressed will be given due consideration while evaluation तो जो अगर आप चाहते हो कि मैं आपकी help करूँ तो आप एक काम कीजिए अभी सारे 150 question का analysis फर्स्ट में तो कोई general awareness में कोई objection में रिखाल में नहीं होगा किसी को भी क्योंकि pure objectivity है यहाँ subjectivity है वहाँ objections हो सकते हैं तो वहाँ objections के लिए आपके पास solid ground नहीं होगा कारण यह है कि for example एक जो answer है वह answer कहां से बनते हैं जो fundamental theory होती है फंडामेंटल थ्योरी है ब्रूनर्स की प्याजे की वाइगास्त की की थांडाई की टोटल constructivism है जॉन डेवीज progressive education है जिसने world में change लाए है naturally उसकी तरफ जो answer जाएगा वह best answer होगा वह right answer होगा आपके TET में UGC net में C TET में सभी वह right answer होते हैं तो यहां अगर वैसा नहीं हो रहा तो आप वो base दे सकते हो लेकिन वह base आपके पास मेरे ख्याल में नहीं होंगे हैं तो बहुत अच्छी बात है तो मैं अगर आप चाहते हो तो फिर मैं जो question objectionable है जो controversial है जा उनके लिए clarity चाहिए जाका ऐसी base दिया जा सकता है कि इन पर हमें objection है तो आप kindly मुझे उस MCQ की नमबर नहीं क्योंकि set ABCD है आप उस MCQ को जान तो type करके लिखके बेजिए कि यह objectionable है जान उसकी photo pick करके नीचे नमबर भी दे दूँगा वहां पर आप WhatsApp कर दीजिए basic एक message जो आप कौन सा question है उसकी stem जो है option बेशक मत लिखे अगर लिखने है option भी लिख सकते हो जैसे भी आपका objection है तो वो लिखे अगर आप page पर अगर आपका जो जहां पर question printed है answer booklet है आपके पास sorry question booklet है तो वहां पर आप objection अपना लिखके slip पर व पर आप focus कर रहे हैं otherwise जो 100 के करीब जा 50 के करीब इतने question को analyze करके उसका data collect करके जो evidence collect करके present करने के लिए time लग जाएगा दो बच जाएंगे पर दो तरीके दो बच जाएंगे तो मुझे तो पता ही है जो जिन question पर है पर आप अगर चाहते हो तो अगर नहीं चाहते इस okay then proceed अगर चाहते हो तो फिर मुझे वह आप question भेज दीजिए मैं हर question पर evidence आपको provide कर दूँगा अपना perspective दे दूँगा ये कोई युद्ध नहीं है ये सिर्फ है कि हम समझना चाहत है कि वह वाला क्यों ठीक है ये वाला क्यों गलत है उसका कारण क्योंकि B.Ed, B.L.Ed, M.Ed जो भी आपने करना है वह समझने के लिए है आपका first paper है understanding the learner तो हम समझने के लिए हमने किसी को ना मैं उपर जाना चाहता हूँ ब्रूनर वाइगौस्ति प्याजे वह उपर है कि उन्हेंने fundamental research दी है दूसरे कई objection हो सकते हैं कि पिछले UGC के exam में जहां कहीं बाहर से हो चुके exam में से अगर question उठाया गया है वहां कोई और answer है यहां कोई और answer है this is clearly objectionable तीसरा कि पिछले paper में आये question repeat हुए है वहां अगर अगर कोई answer है यहां कोई answer है यह तीन criteria मुझे साफ दिखाई दिते हैं अधरवाई सीधा book में से कि यह right है यह wrong है यह आप नहीं identify कर पा हुए अगर आप चाहते हो तो आप मुझे वह send कर दीजे मैं कोशिश करूँगा timely कल तक आपको जो evidence है जो analysis है करके right wrong क्या हो सकता है क् probability है तो वो बता दोगा thank you dr. पीरसी